संदीर जी सबसे लेकर आगहं तो बना रेम लिट्र अब भी जैसे यह कुंचत हो ब्हुशां जी फुन कोई समय करें तो κάक्र भी अब्र तो एक बार फिर से पशू पालकों के सामने ताजा ब्याई हुई शांदार जो पांच मैंसे हैं लेकर के आई हैं सोने पे सुहागा घर और व्यापार में शुब माने जाने वाली मीनी और बूरी का जो ग्रेट कॉंबिनेशन है वो पहली बार आप लोगों को वीडियो के सेकिंड लैक्तेशन की जितनी भी भैसे हैं सेकिंड लैक्तेशन की पांच भैसे और एक जो कटड़ा है वो आपको दिखाएंगे नन्ने जो काफ्स नन्ने जो शिशु हैं नीचे आप देख सकते हैं सबके साथ में जबर दस अडर कॉलिटी मूरा का गढ़ कह जाने वाले रोतक का गाउं है सांगी परदीप उड़ा सर आप यहां पे देखिए गा इनी के फार्म से जो पशुदन है आप सब पशुपालकों को देखा रहे हैं पहले भी काफी सारी वीडियो लेकर के आए हैं टाइम टू टाइम अच्छा पशुदन हमारे पशुपालकों को इस डेर सबस्क्राइब यहां आप की दो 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 यहां होगे दो देन लेट होगे दो मैस तो कल चलीग गई तो प्रदीप सर पांच पशूदन आज दिखाएंगे आप और आपके पिछे जो जो भेंस है इसी से शुरुआत कर लेते हैं क्या कुछ जनकर एक बर बता दीजिए यह सेकंड लैक्टेशन में ठीक हैं पहले भ्यातमसोडा की लोदूद देरिये बाई साब कल ही बैये बाई जनम दिया है सेकंड लैक्टेशन में जो पशूदन है वो आप देखेगा और निच्चे फीमेल काफ जो कटड़ी है सोने पे सुहागा बच्चा आप यहां पे देखेगा काफी काफी बहतरीन प्योर जैट बलाक टेल में जो कटड़ी है उसको इसने जनम दे रखा है में निकल करके आएंगे अब की बार क्या कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कितना दूद देदेगी लगए संदीब ठारा उनिस तो निकालना चाहिए मेरे बाइजी अठारा उनिस किलो दूद इसने देना चाहिए है तो छोटा सींग है माथे पे जमता हुआ हाइट लेंध आए बैके फिर बाइज दाश में रहे हैं जो कद काठी है वह आप सब पशूपल्कों के सामने और एठारा उनिस किलो दूद की जो एकस्पैक्टेशन से ववे पर दीप सार बात करे कीमत मोल बाओ इसका बढ़के साब एक लाक साथ जार रुप एक लाक साथ जार रुपै यहां बाइस आप यहां पर देखेगा क्योंकि आजकर मैं कॉँँगा ताजा ब्याय हुए पशूदन मार्केट में जब आप लोग देखेंगे तो काफी महंगे हो रहे हैं सब्सक्रादिया जब है क्यों सरीयंलाल में मैं सूई रहिए इसमाहश सकाराण नोए सरीयानल या एक मराड भी डक्टर हुँद दोर फोन करो ही पह डक्षाब रावराम राम बाई देना फोन मिलाया कि फोन करया डक्षाब या मैस दो साल पहले बैदीब नए दूद ना उनती ना दक्षाब नूट्री डाइट ना खवाई और बुट्टी गल्ती कर रहा पलो नूट्री डा डाइट की अधा फोटा हो या बड़ा उन्यसाइक छोटा हो ना जों को नूट्री डाइट जरूर खिलाए नेश्याब का पशू शमय पर नहीं दूद होगा बांज नहीं होगा ओर चोटे पशू जल्दी तयार होंगे ताजा जो बाखडी भैसे हैं वही एक लाग से उपर उपर तक की सेल आउट हो रही है तो ताजा में तो कोई गुंजाइस है ही नहीं आगले पशुदन पे चलते हैं घर और व्यापार में शुब बाने जाने वाली मीनी और बूरी दोनों का ग्रेट कॉंबिनेशन आप यहा इस नहीं नीचे जो कटड़ी है वह यूह शरीं देहने को मिली आटर की क्ालिटी आप देख सकते हैं चैरे- अरफ मुरी कि जो beauty जो सुन्दरता है वो आप सब पशू पलकों के सामने निकल करके आ रही है पूछ प्रदीब सर यह कटी हुई है इसमें नहीं पता संदीव वैसे जनमजाद से ऐसे ही है और दोनों शिंग इलते हैं बाइसाब आच्छा शिंग भी इल रहें बाइसाब दोनों सिंग इ आप देख सकते हैं आप बात करें किमत मौलवाव इसको कितने में देना है अपने इसका रिट बाइसाब एक लाग सतर हजार रुपे एक लाग सतर हजार रुपे अठारा से उननीस किलो दूद तयार है अभी हाँ ठारा लिटर तयार है भाईसाब को इतने टैम आगे माप बढ़ बढ़िया तो तीसरे नमबर का जो पशूदन है उसकी क्या कुछ डिटेल से एक बार बता दीजीगा नो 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 यह सब्सक्राइब और सुबह रहे खीश से खाली करिया वाईसाब सुबह ही इसको खीश से खाली किया गया है अब याठ नो किलो दूद होगा आप सब पशू पालकों के सामने और पशू दन आप देख लेजिएगा लेकर के चेहरे मुरे की बनाओट से हाइट लेंथ जो कटकाथी है वो आप सब पशू पालकों के बीच में पैरो के बीच का अडर है डवलप जो धनो के कूप हैं वो इसमें आप सब भाईयों को दे आप सब्सक्राइब को देखने को मिलेगा तो आची काफी अची जो सेकंड टाइमर जोटी है वो दार चुआई की कैसी है बहुत बड़ी है एक दम से फोली भाई सब्सक्राइब कोई भाई आए कितने समय का दूद दिखा करके देना पसंद करों कोई अब्जेक्शन नही बात करें सर कीमत मुल्बाउ इसका एक लाग थीसार रौपी है एक लाग थीसाजार रूपे है उसका रखा गया है चोत्थे नंबर पर जो पंद्रा सोला दिन की ब्याई है जी पंद्रा सोला दिन की ब्याई हुई सेकंड टाइमर जोटी निचे कटडी तेरा किल्लो दूद है तो सेकंड लक्टेशन में पशुदन हाइट पीट की कौलिटी आप देखेगा पैरों के बीच का जो अडर है वो शांदार जो है जबर्दस टेट स्पेसिंग है वो इसमें देखने को मिलेगी निचे हैल्दी जो फीमेल काफ जो कटड़ी है वो आप सब पशुपालकों के सामने तो काफी अच्छी जोटी है और मेले वगएर से परदीप सार लग चुकी लग लग चुकी है लग लग ली संदीबाई बात करें कीमत मोलवाओ इसकी इसके सवालाख रुपे एक लाख पचीस जार रुपे जो कीमत जो कोस्ट है वो इन्होंने रखी है काफी अच्छा जो पशुदन है वो आप चलते हैं पांचवे नंबर का जो पशुदन है इसकी क्या कुछ जानकारी क्या कुछ डिटेल से बात करें तो शरीर से दुबला पतला पंद दिख रहा है इसमें और चार दिन की ब्याई है निचे कटड़ी है इसमें वह आप सब पशुदन को देखने को मिलेगी दूद की बात करें तो इसका नो किलो दूद मुके पे तही आ रहे हैं हाँ चैर दिन की ब्याई तलब ची तो मिनी है यह यह जी केंडी बोलते हैं एक सिंग वैसा है एक मिनी टाइप से जो सिंग है वो केंडी जोटी आप यहां पर यह सेकंड लक्टेशन में कर रखी आज मोके पर दूद कितना है इसमें इसमें आठ नो किलो जी बाइस तो प्रदीव सर बात करें इसकी किमत मुल अब ब्यात भी कम है वैसे इसी वज़े से असी चीज़े हो रही है जब ब्यात आएंगे तो उमीद है पूरा-पूरा रेट भी थोड़ा सा डाउन होगा तो आप बात करें जो आपका कटड़ा है कटड़ा भी आप कह रहे हो घर का पाला हुआ सेल करना चाहाँ इसको घर क काइऽ सैंद्न कंई प्यात में आट रहाँ किलो चाहं ठाहरा किलोओ अभी मेरे पास से च्ब्यात में तो तो उम्र की बात करें तो क्या कुछ हेज है वैसे इसकी एक साले कोई होगी तेरा महीने की जो कटड़े की वह आप यहां पर देखेगा और टेस्टीकल्स में है तेस्टीकल्स आप देख लीजिएगा काफी जबर्दस जो बहतरी जो टेस्टीकल्स हैं वो इसने निकाले हैं तो बात करें इसको आपने सेल करना इसका क्या कुछ कीमत मुलबा हो इसके 28,000 रुपे जो कटड़ा है उसके बाकि जितने जो पशुदन है वो आप सब पशुपालकों के सामने तो चेहरे मुरे की बनावट कटड़े की फिर से आप देख लीजिएगा कद काठी है हाइट जैन्त है वो आप सब पशुपालकों के सामने तो प्रदीप सर बात करें संपर्क सुत्र क्या कुछ मोबाइल नंबर हैं आपके 9050187000 नाजी 90509050187000 और गाउं है आपका सांगी तो पांच पशुदन और एक जो कटड़ा है वो इनके फाम से फाइनली आप सब पशुपा जरूर पसंद आएगी आज की वीडियो थी डिस्टी क्रोतक के गाउं सांगी से जल्द ही मिलेंगे फिर किसी ने पशुपालके गरिया किसी बड़र डेरी फार्म पर तब तक के लिए आप सब को मेरा नमस्कार धन्यवाद जैजवान जैकिसान